Hello my dear students and welcome to Dream Classes. और आज बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर डिस्कस करने वाले हैं। सीधे सीधे टॉपिक पर आते हैं और आज की ये वीडियो एक एक बच्चा, एक एक स्टूडेंट के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है। स्किप मत करिएगा, पूरा देखिएगा, क्योंकि आज हम आपको बताने वाले हैं कि पाँच ऐसे प्रमुख लक्षण, जी हाँ, पाँच ऐसी प्रमुख आदतें जो एक टॉपर स्टूडेंट के अंदर होता है परंतु एक कमजोर और एक नॉर्मल स्टूडेंट के अंदर नहीं पाया जाता है। वो कौन ऐसे पाँच प्रमुख लक्षण हैं जो एक नॉर्मल स्टूडेंट के अंदर अगर हो जाए तो वो नॉर्मल से बन सकता है एक स्पेशल स्टूडेंट, एक टॉपर स्टूडेंट। देखो भाई, टॉपर तो एक ही बनता है, हम स्पेशल बोल सकते हैं, मतलब जो पढ़ने में बहुत कमजोर है, बहुत ही वीक है, नॉर्मल है, 50-60% मार्क्स लाने की क्षमता रखता है, अगर वो चाहे कि हमारा जो हमारा जो ग्राफ हो पढ़ाई का, शिक्षा को बिल्कुल बेहतरीन हो, तो ये पाँच ऐसे प्रमुख लक्षण है, ठीक है, जो एक टॉपर स्टूडेंट के अंदर होना बिल्कुल अनिवार्य है और जो एक वीक स्टूडेंट है वो भी चाहेगा कि उसके अंदर ये पाँच प्रमुख लक्षण आ जाए। तो हमने स्क्रीन पे लिखा है कि पाँच ऐसे प्रमुख लक्षण जो पाया जाता है सिर्फ टॉपर छात्रों में, एक बेहतरीन छात्रों में, स्पेशल छात्रों में। आपके पास कितने लक्षण है बाद में कमेंट करके बताइएगा कि पाँच में आपके पास कितने लक्षण थे पहले से। देखो, मैंने एक स्ट्रक्चर तैयार किया है भाई, संगत, पंगत, निर्देशक, लगाव, भूख और चाह। ये पाँच ऐसे टॉपिक पे आज हम डिस्कस करने वाले हैं। क्या इन सभी के बारे में आप जानने के लिए तैयार हैं, उत्सुक हैं? एक बार हमें कमेंट बॉक्स में नीचे कमेंट करके बताइएगा। देखो भाई, एक एक कर करके हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले संगत। संगत का मतलब क्या? संगत का मतलब होता है आचरण, ठीक है। आप जिस इंसान के साथ रह रहे हैं या जिस इंसान के साथ, मतलब आपका जो संगत है, आपका जो लगाव है, आपका जो आपका जो सिलसिला चल रहा है वो किसके साथ चल रहा है। सबसे पहली बात, एक टॉपर स्टूडेंट अपने संगत को कभी खराब नहीं करता। पॉइंट टू बी नोटेड, संगत से गुण आवत है, संगत से गुण जावत है, और संगत ही, जी हाँ, संगत से गुण आवत है, संगत से गुण जावत है, और संगत ही सब कुछ सिखावत है। यानी संगत ही सबसे बड़ा सफलता का मार्ग भी बन सकता है और, और संगत ही आपकी सफलता में बहुत बड़ी रुकावट आ सकती है। यानी अगर आप एक स्टूडेंट है, एक बेहतरीन स्टूडेंट बनना चाहते हैं, तो सबसे पहले किस टॉपिक पे डिस्कस करना है, संगत को सुधारना है, अपने संगत, जी हाँ, संगत जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट जरूरी है, ठीक है। तो संगत जो है बहुत जरूरी है। यानी अगर आपके पास जो आपके फ्रेंड्स हैं, आपका जो सर्किल है, अगर खराब सर्किल है तो आप उस सर्किल को लेफ्ट कीजिए और एक बेहतरीन, जी हाँ, एक बेहतरीन सर्किल की ओर आप आगमन करिए, क्योंकि संगत से बहुत कुछ हो सकता है। और अगर आप एक नॉर्मल स्टूडेंट से एक स्पेशल स्टूडेंट बनना चाहते हैं तो सबसे पहले हम आपको कहेंगे कि आप अपनी संगत को सुधारिए। आपके जो आसपास के दोस्त हैं, आसपास का जो माहौल है, आपका जो आसपास का वातावरण है, क्योंकि टॉपर स्टूडेंट और एक बेहतरीन स्टूडेंट कभी भी अपने संगत को खराब नहीं करता है, क्योंकि उसको पता है कि अगर उसका संगत खराब हो जाएगा तो उसका माइंड डाइवर्ट हो जाएगा और उसकी पढ़ाई बेहतरीन नहीं हो जाएगी। तो पहला एडवाइस कि हम आपको क्या देंगे, संगत देंगे, ठीक है। दूसरा हमने क्या लिखा है भाई, पंगत का मतलब होता है बैठकर खाना खाना, ये आपको भी पता है नहीं कि सर ये पंगत कहाँ से लेके आते हैं, ये तो आप कबीरदा ये आप ले आ चुके हैं सिख संप्रदाय वाला संगत पंगत लंगर। देखो चीजें कॉन्सेप्ट टॉपिक जो है इसके अंदर छुपे हुए हैं, मैं आपको एक एक कर करके समझाऊंगा। पंगत का मतलब हो गया खाना खाना, सम, बैठकर खाना खाना एक कतार में। सबसे पहले हम इसकी बात कहेंगे, देखो भाई टॉपर स्टूडेंट क्या करते हैं, वो अपने खाने पीने का ध्यान रखते हैं। पढ़ने वाला ये मत सोचो कि पढ़ रहे पढ़ रहे पढ़ रहे पढ़ रहे और खाना पीना कुछ खाना आलतू फालतू नॉनवेज जो भी आलतू फालतू खा लिया, ठीक है, तो उससे क्या होता है कि आपका डाइजेस्टिव सिस्टम जो है वो बिगड़ सकता है, आपका हेल्थ खराब रहेगा। तो आपने सुना है ना, आपने सुना है ना, आपने ये चीज जरूर सुना होगा, ठीक है, हेल्थ हेल्थ इज वेल्थ, ये आपने सुना है, से यस या नो, आपने सुना है, यहाँ पे गलत है, हेल्थ इज वेल्थ ये आपने सुना है, यानी आपको पता है कि आपका हेल्थ ही आपकी सफलता का आप, आपकी सफलता की सबसे बड़ी कुंजी है। तो पहला हमने संगत लिखा कि भाई दोस्ती यारी जो है वो साइड में रखो, पढ़ाई साइड में रखो, संगत सबसे पहले जरूरी है। दूसरा हमने पंगत बोला, मतलब अगर आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान नहीं रखोगे तो कैसा टॉपर, कैसा फेल, कैसा पास, सब बेकार, ठीक है, कुछ नहीं होने वाला है जब आपका स्वास्थ्य ही सही नहीं रहेगा। आपका खाना पीना आप आलतू फालतू मत खाया करिए, कुछ भी हो। देखो ये चीज हर टीचर आपको एडवाइस नहीं देगा, कहेगा आठ घंटा पढ़ो, दस घंटा पढ़ो, कहेंगे सर पहले ठीक से खाना वाना खाएंगे तब तो सही से पढ़ेंगे। हमारा शरीर, हमारा जो शरीर है वो, हमारा जो मन है, हमारा जो शरीर है वो स्वस्थ रहेगा, हमारे अंदर पढ़ने की चाहत रहेगी, एक ललक रहेगी, एक जिज्ञासा रहेगा किसी चीज से लड़ने का, तभी तो लड़ पाएंगे। हाँ, अरे भाई युद्ध में उतरेंगे तभी तो जीतेंगे हारेंगे, और युद्ध में जीतने के लिए पहले खुद तो सही बन जाओ। यानी दूसरी सबसे बड़ी बात कि पंगत यानी सही ढंग से खाना खाए, सबके साथ फुल फैमिली, और हाँ एक बेहतरीन एक अच्छा भोजन ग्रहण करे, आलतू फालतू नहीं, मतलब समझ रहे हो ना, जो लड़के लोग करते हैं बाइक पे ऐसे टर्न मार के जो मारते हैं, नहीं उसको क्या बोला जाता है जी, जो भी हो, ठीक है, आ? आ, नहीं नहीं जो भी है, तो ये बोला जाता है। तो इस चीज पे ध्यान रहना चाहिए। दो चीजों, निर्देशक, देखो, आपके भविष्य की सबसे बड़ी सफलता की कुंजी है ये। कहिएगा ये क्या करेगा भाई हमारे साथ? हाँ जी सर जी, my dear student, आपके भविष्य की सबसे बड़ी सफलता की कुंजी यही बाबा है, निर्देशक बाबा। कहिएगा सर इससे क्या बेनिफिट? यही एक ऐसी कुंजी है जो आपको बताएगी कि ताला कहाँ पे ले जाके खोलना है। समझिए इस चीज को, point to be noted my dear student. निर्देशक, निर्देशक मतलब जो आपके पथ का प्रदर्शक करता हो, जो आपको दिशा निर्देश देता हो, जो आपको नई राह दिखाता हो, जो आपको सफलता या असफलता के करीब ले जाता हो। यानी यही बाबा रामदेव हैं, यही आपको बताएंगे कि भाई चलना कहाँ है। यानी सबसे बड़ी सफलता की कुंजी इन दोनों से भी ज्यादा है निर्देशक, क्योंकि अभी अभी हमने बोला संगत से गुण आवत है, संगत से गुण जावत है, संगत ही सब कुछ सिखावत है। और ये निर्देशक होते कौन है? संगत वाले ही तो होते हैं। मतलब आपके, मतलब हम एक चीज कहेंगे कि निर्देशक, ठीक है, एक सपोर्टर, ठीक है, एक पथ प्रदर्शक की आवश्यकता हर इंसान को होती है, मुझे भी होती है, आपको भी होगी और इन फ्यूचर आपको होते रहेगी। लेकिन आप चयन करें कि वो पथ प्रदर्शक, वो आपका जो निर्देशक है, वो आपका दिशा निर्देशक है, वो कैसा है। एक बेहतरीन दिशा निर्देशक की तलाश करें और हाँ, उस दिशा निर्देशक से हमेशा एडवाइस ले। आप प्रश्न मुझसे पूछा जाए सर किन से ले, भाई अपने गुरु से लीजिए, आपके जो गार्जियन है, आपकी जो फैमिली, कभी दोस्तों से दिशा निर्देशक मत लीजिएगा, वो कभी अच्छा एडवाइस नहीं देगा आपके लिए। याद रखिएगा इस चीज को। अगर आप इस दिशा निर्देशक को देखना चाहते हैं तो हमारे नजरिए से अपने गुरु को देखिए, अपने माता पिता को देखिए। सबसे बढ़िया दिशा निर्देशक हमें लगता है कि सबसे बढ़िया जो है ना दादा और दादी जी होते हैं। रीजन क्या है? क्योंकि भाई उनको इतना एक्सपीरियंस होता है ना जी, जीवन का, ठीक है, एक बहुत बुजुर्ग टाइप के होते हैं ना उस तरह, तो वो आपके माँ बाप से भी ज़्यादा आपको एडवाइस, भले ही वो आपके माँ बाप से maybe I am not sure कि मे बी वो आपके माँ माँ बाप से पढ़ने में थोड़े नॉर्मल होंगे, क्योंकि भाई पिछली पिछली सदी में, पिछली सदी नहीं, पिछली जो हमारी पीढ़ी हुई थी उनमें शिक्षा का थोड़ा सा अभाव था, लेकिन याद रखना उनके अंदर जो गुण है ना वो गुण आपके माँ बाप में भी नहीं होगा। मतलब अगर अगर मुझसे कोई पूछा जाए कि सर हमारे दिशा निर्देशक कौन होने चाहिए, तो नाना नानी दादा दादी। आ, नाना और दादा दो चीज को आप लेकर चलिए, ये ज्यादा अब नहीं कोई है तो भाई मम्मी पापा तो खैर सबके दिशा निर्देशक होते हैं। लेकिन अब कहिएगा सर दादा तो मैट्रिक पास हैं, पापा ग्रेजुएशन किए, एक चीज अभी भी बोलकर देखिए कि दादा के पास जाके बोलिए पापा को बैठने के लिए, ठीक है, और दो चार वो सवाल पूछने के लिए कहिए, पापा ना तिल मिला के उठेंगे वहां से निकल जाएंगे। क्यों? क्योंकि उनको जो है वो एक्सपीरियंस है चीजों का, ठीक है, उन्होंने उन्होंने डिग्री ज्यादा हासिल नहीं की, लेकिन टैलेंट अभी भी दादाजी के पास बहुत ज्यादा होगा, ठीक है, क्योंकि पिछले पीढ़ी के पिछले जो हमारे पिछले जो पूर्वज है ना, उनके पास भले डिग्री कम है लेकिन नॉलेज बहुत ज़्यादा, एज लाइक सरदार वल्लभ भाई पटेल, लाल बहादुर शास्त्री, महात्मा गांधी, बहुत ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपने जीवन में बहुत बेहतरीन बेहतरीन काम किया। तो सबसे पहले हम कहेंगे कि दिशा निर्देशक जो है वो आपके गार्जियन, मॉम डैड जो भी हैं, एक भाई भी एक दिशा निर्देशक का कार्य कर सकता है। डिपेंड करता है कि आप किसको चूज करते हैं, लेकिन मैं आपको एडवाइस दूंगा कभी किसी दोस्त को दिशा निर्देशक मत चूज करिएगा, ठीक है। वो कभी दिशा अच्छा दे, 90% तो नहीं दे सकता, आप 10% ऐसे बच्चे हैं अगर देते। लगाव, ठीक है, लगाव किस चीज से, लगाव किस चीज से? आपको लगाव हर चीज से होना चाहिए, आपको शिक्षा से लगाव होना चाहिए, आपको किताबों से लगाव होना चाहिए। देखो बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं, जैसे इसने किताबें ऐसे खोली, ठीक है, अब वो किताब ऐसे खोलते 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 उसको नींद आना, ये किताब मानकर चलो कि वो ऐसे देख रहा है, पढ़ रहा है, सपोज that करो, ऐसे पढ़ते पढ़ते वो पूरा नींद आना है, तो समझ जाना कि आपका जो लगाव है इसके साथ नहीं है, आपका जो लगाव है इसके साथ नहीं है, यानी आपके अंदर एक लगाव होना चाहिए किसी। अच्छा सिंपल सी बात, एक छोटा सा कॉन्सेप्ट देखो, लगाव क्या है ये ये चीज मैं आपको क्लैरिटी के साथ बताऊं। मानकर चलो, सपोज that करो, मानकर चलो कि घर पे चल रहा है, हाँ मानकर चलो कि जैसे अगर आपने एक वीडियो देखा, वो वीडियो स्टडी रिलेटेड वीडियो है, पढ़ते पढ़ते एक ऐसा समय आता है कि बच्चों को नींद आने लगती है, आके ऐसे ऐसे हो जाए, एम एम आई राइट? मानकर चलो, देखो लगाव क्या है मैं आपको सिखाता हूँ, एक चीज कॉन्सेप्ट बताता हूँ, एक्सपीरियंस है छह साल का मुझे। लगाव किसको बोलते हैं, क्या है ये लगाव? मानकर चलो कि अगर अगर मैंने एक वीडियो आपको दे दी स्टडी रिलेटेड वीडियो कि बताओ जी फिजिक्स का ये टॉपिक है, दो घंटे का पढ़ो, मैं दावे के साथ कहता हूँ कि आधे से एक घंटे होते होते आपको नींद आना शुरू हो जाएगा। लेकिन वहीं पर एक मूवी लगा देना आपको, भोजपुरी हिंदी कुछ भी हो, और हेडफोन डाल डाल दें, ठीक है, कहेंगे बैठ के पूरा मूवी देखो, पूरा मूवी देख जाओगे, एक सेकंड नींद नहीं आएगा, ठीक है। इसको कहते हैं लगाव। आपका उस मूवी के प्रति लगाव था, ये लगाव आपको आपकी शिक्षा के प्रति। मैं ये बात अगर गलत बोल रहा हूं तो कमेंट बॉक्स में बोलिए, मैं एकदम दावे के साथ कहता हूं कि ये हंड्रेड परसेंट सही है कि लगाव का मतलब यही होता है। जैसे मैंने आपको एक अभी एक दो घंटे की वीडियो दे दी मैं फिजिक्स की कि भाई दो घंटा का क्लास है, पढ़ के बैठ के पढ़ो, एक घंटा होते होते अगर नींद नहीं आए ना तो आप मेरा नाम ले लेना एक बार कि राहुल सर ने सच बोला था, ठीक है। और लेकिन वही तीन घंटे की एक मूवी दे दूँ ना, कोई भी मूवी, हिंदी, भोजपुरी, हॉलीवुड, बॉलीवुड कुछ भी, मैं कहता हूँ बच्चा एक सेकंड के लिए आंख तक नहीं झलकेगा। अभी देखिए बच्चा पबजी खेलते रहता है, दिन दिन भर उसको पबजी खिलवाइए, दिन दिन भर उसको पबजी खिलवाइए, वो एक बार अपना पलक पलक तक नहीं झपकेगा। और उसको एक घंटा पढ़ने के लिए बैठ के बोलिए, उसको नींद आने लगेगा। उसको कहते हैं लगाव। लगाव है उसका पबजी के प्रति, और यही लगाव आपको आपके शिक्षा के प्रति करना होगा, वरना ठीक है बेड़ा गर्क हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए, भूख और चाह, भूख और चाह क्या? ये खाने के प्रति भूख और चाह नहीं भाई, वो तो हो चुका है एक बार, ये पंगत वाले में हमने कर दिया कि खाना सही से खाइए, डाइजेस्टिव सिस्टम बढ़िया रखिए, हेल्थ स्वास्थ्य बढ़िया रखिए। भूख और चाह किसके प्रति? भूख और चाह शिक्षा के प्रति। आपको एक भूख होना चाहिए कि नहीं मुझे करना है, ठीक है, I can do this.
ठीक है, I can do this, मैं यह कर सकता हूं, कर सकती हूं। ये एक भूख होना चाहिए और एक चाह होना चाहिए कि मैं इस I want to get 90% marks in 2022 board exam. मैं 2022 की बोर्ड परीक्षा में 90% मार्क्स लाकर ही रहूंगा या रहूंगी। ये होता है एक भूख, ये होता है एक चाह, और ये चाह तभी होगा जब आप अच्छे से अपनी सफलता को प्राप्त करेंगे। मैं बच्चों को एक एडवाइस कर दूंगा कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो Dream Classes का Learning App इंस्टॉल करके वहां पर एक बैच ज्वाइन कर लीजिएगा, संजीवनी बैच, जिसकी फीस मात्र 499 है। पूरे 6 सब्जेक्ट का कंप्लीट नोटबुक वहां पर दिया जा रहा है 499 में। डाउनलोड भी कर सकते हैं, फोटोकॉपी भी करवा सकते हैं। बैच का नाम संजीवनी, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, देखिएगा। ठीक है बच्चों, तो भूख और चाह जो है ये, अच्छा फोन नंबर वगैरह सब इसी के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, सब कुछ मिलेगा। डिस्क्रिप्शन चेक करिए, 6200733858 Helpline number. तो भूख और चाह जो है वो हर इंसान के अंदर होने चाहिए, हर, हर स्टूडेंट के अंदर होने चाहिए। किसके प्रति? खाने के प्रति नहीं, शिक्षा के प्रति, अपनी सफलता के प्रति, अपने, अपने भविष्य के प्रति एक भूख होनी चाहिए, एक चाह होनी चाहिए कि I want get this topic, I want get nine, I want to, मतलब इस तरह की चीजें। मैंने एक दो वर्ड यहाँ गलत भी बोल दिया, ठीक है, ठीक है, क्लियर है my dear student. तो ये है पांच ऐसे प्रमुख लक्षण जो टॉपर के अंदर होता है। ये पांच का पांचों होता है भाई, संगत भी उसका बढ़िया रहता है, पंगत बिल्कुल से, से, सेहत पे ध्यान रखता है, वो दिशा निर्देशक बहुत बढ़िया रखता है भाई। ये गाइडलाइन, ये जो है ना, ठीक है, ये लगाव, हर चीज शिक्षा के प्रति उसका लगाव होता है। भूख और चाह, भूख और चाह रहेगा तभी टॉपर बनेगा। तो ये पांच चीज एक टॉपर स्टूडेंट के अंदर होता है। Now depend करता है कि क्या वो चीज आपके अंदर है, क्या आप उस चीज को बढ़ा सकते हो। ये सारी चीजें आप मुझे कमेंट बॉक्स में करके बताइएगा। Dream Classes को सब्सक्राइब कर दीजिए, टेलीग्राम पे हमारा चैनल है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। ऐप भी इंस्टॉल करिएगा, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। होम पेज पे संजीवनी बैच है, उसको बाई नाउ करिए, सब्सक्रिप्शन लीजिए, बहुत बेहतरीन। अगर मुझसे कोई पूछे कि कौन सा कोर्स ज्वाइन करे सर, उसको एक ही बात बोलेंगे, बच्चा संजीवनी ज्वाइन करो, कुछ मत करो, वही काफी है आपके लिए। 2 महीने में बेहतरीन मार्क्स आएगा। ये हमारा हर सब्जेक्ट में 20-20 25-25 नंबर हमसे नहीं बढ़ाना, सिर्फ हमसे, फिर आके कहिएगा, ठीक है। Okay, bye bye, take care.